स्वास्ते बहुत मज़ेदार चीज है, जिस तरह आज दुनिया में उससे समझा जाता है। हेल्थ प्रोफेशन बहुत कम हैं, सिर्फ मेडिकल प्रोफेशन मौजूद हैं। लोग मेडिसन सीखते हैं, स्वास्ते नहीं। करीब 15,000 साल पहले, जब आदियोगी हिमाले के उपरी इलाकों में प्रकट हुए। जब लोगों ने उनसे जीवन का मार्ग जानने की कोशिश की, तो उन्होंने जो पहली चीज सिखाए और सबसे मूलभूत चीज सिखाए। उसे आज भूत शुद्धी कहा जाता है, यानि शरीर के भीतर पांच तत्वों की सफाई। भूत शुद्धी अगर सही तरीके से की जाए, तो उससे भूत सिख्धी या पंच तत्वों पर महारत हासिल हो सकती है। ये इस समझ से आता है, ये इस आधार से आता है, कि अगर आप एक साफ सुथरी इमारत बनाना चाहते हैं, तो आपको बस निर्मान समगरी का ठीक से ध्यान रखना होगा। अगर निर्मान समगरी शुद्ध नहीं है, उसकी गुणवत्ता अच्छी नहीं है, तो जो इमारत आप बनाएंगे, जो धांचा आप बनाएंगे, वो घटिया क्वालिटी का होगा। ये खोशाली की तक्निके हैं, क्योंकि हमने कभी शरीर को अपना पूरा जीवन नहीं माना। हमने हमेशा शरीर को ऐसी चीज के रूप में देखा, जिसे किसी शण हम छोड़ देंगे। खोशाली की हमारी भावना जीवन की भौतिकता तक सीमित नहीं थी। इसलिए फोकस हमेशा आंतरिक खोशाली पर था, जो गुदरती रूप से एक इनसान की भौतिक खोशाली को प्रेरित करेगा। इसलिए मैं लोगों से पूछता रहता हूँ, अगर आपको अपने शरीर से कोई परेशानी है, तो सबसे पहले ये समझें की शरीर कहां से बना है। अगर आप केला खाते हैं, ये केला अंदर जाकर एक इनसान बन जाता है, तो इसमें एक किस्म की समझदारी और गुण और शमता है, जो केले से इनसान बनाने में सक्षम है, तो इस शरीर का स्रजन अंदर से ही होता है। जब ये शरीर अंदर से बना है, जब हम जानते हैं कि ये शरीर के स्रजन का स्त्रोथ ही हमारे अंदर है, अगर आपको मरम्मत करनी होगी, तो आप निर्माता के पास जाना चाहेंगे, या लोकल मेकैनिक के पास, अधिकांश लोग लोकल मेकैनिक के पास जाने का चुनाव क वो इसलिए नहीं कि वो यही करना चाहते हैं, वो इसलिए क्यूंकि वो निर्माता तक पहुँचने का रास्ता भूल गए हैं, वो बुनियादी धांचा जो शारीरिक और मानविय दोनों अर्थों में आंतरिक खुशाली की इस तक्नीक को लोगों तक पहुँचाने के लिए जरूरी है, दुर्भाग्य से देश में पिछले 200 से 300 सालों के विदेशी राज में नश्ट हो गई हैं, जहां भी मानव आबादी रहती थी, ऐसी जगएं थी, जहां आशदी उगती थी, और लोगों को बस वहां तक पहुँचना होता था, उन्हें किसी दुकान में जाकर उसे खरीदना नहीं होता था, उन्हें किसी के इलाज के लिए जरूरत नहीं थी, क्योंकि लगबख हर कोई जानता था कि खुद के साथ क्या करना है, आपकी दादियां अपनी सेहत और खोशाली के बारे में जो जानती थी, और आज जो पीड़ी मौजूद है, उन्हें हर चोटी चीज के लिए गोली या इंजेक्शन या कुछ और की जरूरत पड़ती है, पचास साल में ही कैसे ये सब बदल गया है, ये घटना तब की है जब मैं करीब 20 साल का था, एक दिन मैं फील्ड होकी खेल रहा था, और मैंने अपना टखना तोड़ लिया, मैं जानता था कि हड़ी तूटना क्या होता है, क्योंकि उस समय तक मैं कई बार उसे तोड़वा चुका था, इसलिए मुझे जानने के लिए किसी डॉक्टर की जरूरत नहीं थी कि ये हड़ी तूट गई, जब कोई हड़ी तूटती थी तो मैं जानता था कि वो तूट रहा था, और मैं लंगडाते हुए मैदान के किनारे जाकर बैठ गया, बाकी लड़के अभी खेल रहे थे, और वो बहुत धूल उड़ा रहे थे, मैं तेज दर्द में वहां बैठा था, और मेरा पैर सूट चुका था, और इस धूल और दर्द के कारण, मैं किसी तरहां सा सांस नहीं ले पा रहा था, और मेरा दम घुट रहा था, मैं कुछ देर तक सांस नहीं ले पाया, और सांस के लिए तडप रहा था, मैं सांस लेने के लिए संघर्ष कर रहा था, सांस के लिए हाफ रहा था, उस समय तक मैं ध्यान करता था, और चीजें करता था, और अचान जब सवा घंटे आँखे बंद करके वहां बैठा रहा. और जब मैंने अपनी आँखें खोली, तो मेरी सांस बिल्कुल ठीक थी, और तब से वह बिल्कुल ठीक है. और सबसे बढ़कर, मेरी तूटी टांग पूरी तरह ठीक हो गई थी. सूजन कम हो गई थी, आप जानते हैं कि आपको बाहिपायर से किक मार कर स्टार्ट करना पड़ता है, जो मैंने किया और मैं ठीक था, उसी शन से मैंने वास्तम में आंतरिक खुशाली की इन तक्नीकों पर ध्यान देना शुरू किया, जिसे आज हम इनर इंजिनियरिंग के रूप में सिखा रहे हैं मुख्य रूप से उसी अनुभव से आया कि कोई शारीरिक चीज, कोई बीमारी नहीं, तूटी हुई हड़ी जैसी शारीरिक चीज सवा घंटे में पूरी तरहन ठीक हो गई और मैं एकदम ठीक हो गया और इसी अनुभव से लेस होकर मैंने कई रूपों में अपने साथ प्रयोग करना शुरू कर दिया और कई नतीजों पर पहुँचा और आज उसे ही हम इनर इंजिनियरिंग प्रक्रिया के रूप में सिखा रहे हैं